आज की वीडियो में मैं आपको 663 की फेक्टर ट्री बनाना सिखाऊंगा फेक्टर ट्री बनाने से पहले आपको पता होना जरूरी है कि प्राइम नंबर्स क्या होते हैं वे नंबर जो 1 से डिवाइड हो या फिर खुद अपने आप से डिवाइड हो क्या कहलाते हैं प्राइम नंबर्स कहलाते हैं एक्जम्पल के लिए 2, 3, 5, 7 and so on यह कुछ आपके प्राइम नंबर्स हुए इसके बाद इसमें आपको टेबल साना जरूरी है फिर जिस तरह से ट्री की ब्रांचिस होती हैं सी तरह मैंने 663 की दो ब्रांचिस बनाई लेफ्ट साइड में आपक कि एक प्राइम नंबर्स नहीं है तो फेक्टर ट्री और आगे बढ़ेगी 13 इंटू 17 221 हुआ राइट साइड में 17 है जो कि एक प्राइम नंबर्स है इसका मतला है कि आपकी फेक्टर ट्री यहीं पर क्लोज हो गई अब आपको चेक करना है कि आपकी फेक्टर ट्री सही है इसके लिए आपको left to right चलना होगा left to right चलते टाइम आपको सभी के सभी नंबर प्राइम नंबर ही मिलेंगे फिर इन प्राइम नंबर को आपस में multiply कियाता है multiply करने के बाद इसका result हमेशा वही होगा जिसके आपको factor tree बनाने ती 3 into 13 into 17 663 हुआ इसका मतलब है कि आपकी factor tree एकदम सही है and 3, 13, 17, 663 के prime factors भी होएंगे और अगर आपको 663 की factor tree का ये वीडियो अच्छे से समझ में आया हो तो please मेरे चैनल को like and subscribe जरूर कीचे